अब वक्त आ गया है अपने सपनों को साकार करते हुए देखने का। अब वक्त आ गया है कि जो भी आपने सपना सोचा था अपने मम्मी पापा के बारे में, अपने बारे में, उसे पूरा करने का। ऐसा इसलिए है क्योंकि अब वक्त आ चुका है NEET का एग्ज़ाम का। अब 30 दिन के आसपास NEET के एग्ज़ाम है और उस एग्ज़ाम को देके अपने सपने को पूरा करने वाले हैं और अपने मम्मी पापा के सपने को पूरा करने वाले हैं, क्योंकि आपने सपना देखा था कि मैं डॉक्टर बनूंगा, अपने परिवार का नाम रोशन करूंगा, अपना नाम खुद से रोशन करूंगा, एक बेहतर सोसाइटी में दे पाऊं अपने मम्मी पापा को और खुद को एक बेहतर फ्यूचर दे पाऊं और एक बेहतर लाइफ स्टाइल दे पाऊं, एक बेहतर घर हो, एक गाड़ी हो और कहीं पे भी घूमने के लिए ये सोचना ना पड़े कि यार पैसे कहाँ से आएंगे। सो, अब ये वक्त आ चुका है क्योंकि अब NEET का एग्ज़ाम बहुत नज़दीक है। क्योंकि अगर आप NEET का एग्ज़ाम देंगे और सफल होंगे तो ये सारे सपने बिल्कुल साकार हो जाएंगे और बिल्कुल होंगे ही होंगे, क्योंकि आपने पूरे साल मेहनत किया है। याद रखिएगा, ये ये वही दिन है जब एग्ज़ाम नज़दीक होता है, तीस दिन जब नज़दीक होते हैं तो ऐसा लगता है कि मेरे से अब कुछ होने वाला नहीं है, मैं अगले साल NEET दूंगा। ये वही दिन है जिसमें सबसे ज़्यादा डीमोटिवेशन होता है। ये वही दिन है तीस दिन जिसमें ऐसा लगता है कि मैं डॉक्टर बनने लायक नहीं हूं। ये ऐसा दिन है जहां पे डीमोटिवेशन का इतना ज़्यादा लेवल रहता है कि जो आपने एक साल दो साल पढ़ाई किया है वो पूरा का पूरा बर्बाद हो जाता है। इसलिए ये वीडियो आपको मोटिवेट करेगी और अपने लक्ष्य के प्रति बेहतर दिशा देने की प्रयास करेगी, ताकि आप सब एक डॉक्टर बन पाएं, NEET जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक कर पाएं। इस वीडियो में दो चीजें हैं, एक तो रियल मोटिवेशन है और दूसरा स्ट्रैटेजी है। दोनों का कॉम्बिनेशन जो है आप सबको एक बेहतर दिशा देगा। और मैं खुद डॉक्टर बना हुआ हूँ, रैंक 52 MMC से पास आउट हूँ, ताकि मैं आप सबको बता पाऊँ कि आपको कैसे इस तीन तीस दिन को बेहतर से गुजारना है ताकि आप अच्छा कर पाएं। एक चीज़ छोटे से शुरुआत करेंगे, जैसे आपको लगता है कि मेरे से कुछ नहीं हो पाएगा, मैं उस लायक नहीं हूं, तो ये जो थॉट है वो सरासर गलत है। इसलिए गलत है कि संसार में जो भी चीज़ है वो इंसान ने क्रिएट किया है, नेचुरल चीज़ों को छोड़ के ऑलमोस्ट सारा चीज इंसान ने बनाया है। जब वो इंसान हर चीज बना सकता है तो आपको तो सिर्फ डॉक्टर ही बनना है, आपको सिर्फ तो NEET का एग्जाम ही पास करना है, आपको सिर्फ तीन सब्जेक्ट ही तो पढ़ना है, आपको सिर्फ दस से बारह घंटा ही तो पढ़ना है। तो उनके सामने आपका जो हार्डवर्क है बहुत छोटा है। इसलिए आपको हार्डवर्क करना है दस से बारह घंटा रोजाना कॉन्टिन्यूअस, भले ही कितनी भी विपदा आ जाए या डीमोटिवेट हो जाए, आपको दस से बारह घंटा पढ़ना ही पढ़ना है। देखिए, हर चीज का आंसर पढ़ाई ही हो सकता है, दूसरा आंसर नहीं हो सकता है। अगर आपको बायो नहीं समझ में आती है, पढ़ाई करो, फिजिक्स नहीं आती है, पढ़ाई करो, केमिस्ट्री नहीं आती है, पढ़ाई करो। हर चीज का आंसर पढ़ाई है, तो क्यों ना हम पढ़ाई करें। तो दस से बारह घंटा आपको पढ़ना ही पढ़ना है, चाहे कुछ भी हो जाए। याद करिए कि जिस दिन NEET का रिजल्ट आएगा और आपका उसमें नाम होगा तो आपके मम्मी पापा कितने खुश होंगे, कितने हैप्पी होंगे, कितने खुश होंगे, खुशी के आंसू झलक पड़ेंगे, आप कितने खुश होंगे। और सोचिए कि एक ऐसा पल है जहां पे आपका नाम नहीं है तो कितनी दुख की बात होगी। तो ये जो नाम नहीं है, जैसे आपके मन में विचार आ रहे होंगे कि मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, ये इसे उखाड़ के फेंक दीजिए। आपको हमेशा सोचना है कि इस NEET में जब मैं अपना रोल नंबर डालूंगा तो वहां पे सीधा रिफ्लेक्ट होगा छह सौ पचास, सीधा रिफ्लेक्ट होगा छह सौ पचहत्तर, सीधा रिफ्लेक्ट होगा सात सौ। ऐसे थॉट्स आपके मन में आने ही आने चाहिए। अगर ऐसे थॉट्स आएंगे तो आप और ज्यादा मेहनत करोगे, बेहतर तरीके से मेहनत करोगे और आप NEET जैसे बड़े एग्जाम को तोड़ोगे, फोड़ोगे। और ये NEET सिर्फ आपसे जुड़ा नहीं है, ये NEET मेरे से भी जुड़ा है। अगर आप पास होते हो, डॉक्टर बनते हो, तो मेरा और मेरा एक मोटिवेशन का लेवल होता है। मैं एक दो कॉलेज में गया अभी पीछे छः महीने में, मुझे रियलाइज नहीं था कि मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट यहाँ पे भी हैं। और बहुत खुशी मिलती है कि अपने स्टूडेंट को देख के वो बोलता है कि सर मैंने आपका यूट्यूब वीडियो देखा था, सर मैंने अनअकैडमी पे आपकी क्लासेस ली थी। कितनी खुशी की बात होती है जब एक गरीब परिवार से बच्चा आके डॉक्टर बनता है ना, तो उसका अलग ही रुतबा होता है। वो सोसाइटी के बारे में सोचता है, वो अपने बारे में भी सोचता है, लोगों के बारे में भी सोचता है और बेहतर भारत का निर्माण करता है वो। इसलिए आप सबको डॉक्टर बनना चाहिए और इसी साल बनना चाहिए, दूसरे साल बिल्कुल सोचना नहीं है। ये तीस दिन को बिल्कुल आराम से गुजारिए, स्ट्रेस मत लीजिए, क्योंकि स्ट्रेस बहुत खतरनाक होता है। मैं समझ सकता हूं स्ट्रेस को मिनिमाइज जीरो नहीं किया जा सकता है, मिनिमाइज जरूर किया जा सकता है। स्ट्रेस एक कारण भी है हार्ट अटैक का और सबसे प्रमुख कारण भी है। और स्ट्रेस से तो ऐसा देखा गया है कि अगर आपको चीजें आती भी हैं तब भी आप नहीं कर पाते हो। आपने कई बार अनुभव भी किया होगा कि जब एग्जाम देने जाते हो आपको चीजें आती हैं तब भी आप भूल जाते हो एग्जामिनेशन हॉल में। क्यों? और वो चीजें आपको घर पे बिना बुक देखे याद आ जाती है। स्ट्रेस, तो स्ट्रेस के लेवल को कम करना है, रिड्यूस तो नहीं कर सकते हैं, ये स्वाभाविक चीजें हैं, बट कम जरूर किया जा सकता है। और कम इसलिए किया जा सकता है जब पढ़ाई का पलड़ा ऊपर हो और स्ट्रेस अपने आप नीचे आ जाएगा। तो स्ट्रेस को कम करने का एक ही उपाय है कि आप पढ़ाई के रेंज को बढ़ा दो, स्ट्रेस नीचे आ जाएगा। और पढ़ाई का रेंज जब ऊपर बढ़ाओगे तो एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ बढ़ाना है, एक पॉजिटिव बिलीव के साथ बढ़ाना है, ताकि आप स्ट्रेस जो लेवल है वो कम हो जाए। आपको इसी समय पढ़ाई करनी है और पढ़ाई की शुरुआत ऐसी करनी है कि इस बार मेरा सिलेक्शन होगा, इस बार मेरा सिलेक्शन होगा। और प्लीज मुझे कमेंट करके सब लोग लिखिए कि इस बार मेरा सिलेक्शन होगा, इस बार मेरा सिलेक्शन होगा, इसी बार मेरा सिलेक्शन होगा। तो इसी बार आपको सिलेक्शन लेना है, जान लगा दीजिए। रिवीजन इज वेरी इंपॉर्टेंट, हर चीज को बारीकी से रिवाइज करिएगा। देखिए मैं भी बताता हूं इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, बहुत सारे लोग बताते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या है, क्योंकि अपने अपने अनुभव को शेयर करते हैं आपके साथ। बहुत अच्छी बात है, वो करिए, बट याद रखिएगा हर चीज इंपॉर्टेंट है। कोई चीज ऐसा नहीं है जिसे आप छोड़ के जा सकते हैं। हर चीज इंपॉर्टेंट है और हर चीज को बारीकी से रिवाइज करिए, बार बार रिकॉल करिए। एक ही चीज है कि अगर आप एग्जामिनेशन सेंटर में आपको चीजें याद आए वो तभी हो सकता है जब आप उसे 20 बार से भी ज्यादा पढ़े होंगे, तभी हो पाएगा। एक दो बार तो ऐसे ही भूल जाते हैं। मैं पढ़ाता हूं 5 से 6 बजे प्लस पे पढ़ाता हूं और 6:15 से 7:45 जब प्लस पे पढ़ाता हूं और किसी बच्चे से पूछता हूं कि मैंने 5 से 6 क्या पढ़ाया तो वो चैप्टर का नाम नहीं बता पाता है। सोचो, भूलने का इतना रेट ज्यादा है। तो हम, हमें कम से कम 20 से 30 बार रिवाइज करना पड़ेगा हर कंटेंट को, चाहे वो फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो और बायो हो। जब तक आप रिवाइज नहीं करेंगे कुछ भी नहीं होने वाला है। रिवीजन इंपॉर्टेंट है, उस रिवीजन का प्रैक्टिकल अप्लाई करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन के फॉर्म में, ताकि जो आप कंटेंट पढ़ रहे हैं उसका एप्लीकेशन क्या है, उसे कैसे हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस सब को मैं आपके लिए आसान बना रहा हूं। डेली 8 बजे डेली आठ बजे अनअकैडमी के ऊपर पीवाईक्यू कराता हूं और मॉक टेस्ट कराता हूं। तो डेली आठ बजे पीवाईक्यू और मॉक टेस्ट कराता हूं, उसमें आप हिस्सा लीजिए। हजार से भी ज़्यादा बच्चे जुड़ते हैं और इसका फ़ायदा उठाते हैं और आपको भी जुड़ना चाहिए। और सिंपल तरीका ये है, सबसे पहले मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे ही लिंक आएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम है और इस टेलीग्राम में आपको मैं शॉर्ट नोट देता हूँ, पीवाईक्यू टैगिंग देता हूँ उस चैप्टर का। जैसे मैंने लास्ट टाइम इवोल्यूशन दिया था, तो इवोल्यूशन का शॉर्ट नोट है जिसे आप 10 से 15 मिनट में इवोल्यूशन को रिवाइज कर सकते हैं। इसके बाद उसी इवोल्यूशन से पूरे साल कितने क्वेश्चन आए हैं, that is a PYQ tagging with the NCERT number. और तीसरा आजकल मैंने स्टार्ट किया है एनसीईआरटी हाईलाइट्स, जो एनसीईआरटी के हाईलाइट्स को पढ़ लीजिए, काम हो जाएगा। तो मेरे टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, आप सबको बहुत बड़ा सपोर्ट मिलेगा और इसी साल NEET को क्रैक करना है with a positive attitude, positive रहिए। Thank you so much.